थाना कोकरार शेत्र के अंतरगत ग्राम सभा अंदावा में बनी सरकारी पुरानी कानी हाउस में पानी और लाइट की कोई समुचित विवस्था नहीं है पानी को तरस रहे जानवर जिमिदार वाच्मेन की माने तो सरकार द्वारा किसी भी योजना का कोई लाव नहीं मिल रहा जो हैंड पंप वहाल पर लगा है उसमें तो नाम मातर का ही पानी है सरकार द्वारा हैंड पंप में बिजली और मोटर डालने का असवाशन दिया था लेकिन अभी तक मोटर नहीं डाली गए जिसमें मवेशियों को पानी पिलाने और चारे की सोविधात देने में वाच्मेन को सेकड़ों बार हैंड पाइप का हत्ता हिलाना पड़ता है उसके बावजूद भी पानी हैड पाइप से नहीं निकलता जिससे वाच्मेन को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है यह रदा ये यहाँ पर क्या समस्याएं हैं सबसे बड़ी समस्याएं कि दो बार यह हैट पंप बनवाया गया फिर भी सही नहीं हो रहा है और मिश्ट्री बना के चले जाते हैं फिर पानी उसी तरह फिर यह हमें सैक्लों हैट पंप चला तो तब जाके पानी निकलता है अच्छा यह बदाईए क्या इसमें मोटर डाल चलाने में आपको काफी मसकत करने पड़ती है जैसे पानी नहीं निकलता है तो आप पानी कहां से लाग करके जानवर चलाते हैं तो इसी में से पिला देता है इन्हीं आपको काफी मसकत करनी पड़ती है आप जी मेहनत करने पाद तो मेरी इन रहता हूं यह जुम्यदारी ह है अचाए एपश। आपकी यहां पर जुम्मेदारी है अम यहीं पर टीन मुहने हो गए रहता है इस समय कितने जानवर हैं הוא कॉनियो इस साथ कें हों कहां पर वनी है यह अन्दावा आपका सुभनाम बाइदना सुनकर से इसकाव के रहने वाले हैं मैं ग्राम मियक पुरॉबग रहने वाला उपकी यहां पर ड्यूटी लगी है जानवरों को देख रहता हूं और मेरे यहां डूटी लगी मुझको बंखा भी देते हैं और कुई सब व्यवास्ता हूँ सही है केवल थोड़ा बत्ती की व्यवास्था थी ऐट मम् परेशान होके तीन बार बनवाए गया नहीं है आप लगवाद यहां लगवात दें मगर अभी लगी नहीं है